नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज इस हम अपने चैनल पर एक वीडियो लेकर आए हैं जो कि रोज़गार का नोटिफिकेशन है, एम्प्लॉयमेंट नोटिस है। ग्रुप डी की बहुत सारी वैकेंसी एडवर्टाइज़ की गई हैं और ग्रुप बी की जो आठ हज़ार पाँच सौ पचहत्तर वैकेंसीज़ क्लास फोर की अलग अलग विभागों के लिए government of Jammu and Kashmir द्वारा जारी किया गया है। ये नोटिफिकेशन, इस एडवर्टाइजमेंट का नंबर है एक बटे दो हज़ार बीस और ये छब्बीस जून 2020 को जारी किया गया है। जब से जम्मू एंड कश्मीर को यूटी का दर्जा मिला है, यानी अगस्त 2019 के बाद ये बहुत बड़ी भर्ती है जो सेंट्रल गवर्नमेंट और government of Jammu and Kashmir द्वारा ये जारी किया गया है नोटिफिकेशन। इस नोटिफिकेशन के माध्यम से कुल आठ हज़ार पाँच सौ पचहत्तर ग्रुप डी क्लास फोर की वैकेंसीज़ को एडवर्टाइजमेंट किया गया है और इस जो भर्ती है ऑनलाइन प्रक्रिया से ये भर्ती अपनाई जाएगी। जैसे ठीक पर हरियाणा में ग्रुप डी के अठारह हज़ार पद भरे गए थे, ठीक उसी प्रक्रिया से यह भर्ती प्रक्रिया को अंजाम दिया जाएगा। और आप सभी जो बेरोज़गार साथी हैं और जो इस प्रक्रिया में भाग लेना चाहते हैं, ग्रुप डी की वैकेंसीज़ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, वो अपनी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो 10 जुलाई से भरना शुरू हो जाएगा और 10 जुलाई से लेकर 25 अगस्त 2020 के बीच में ही आप ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर पाएंगे। बात करें यहाँ कि कितनी एडवर्टाइजमेंट, कितनी वैकेंसीज़ की एडवर्टाइजमेंट हुई है, तो आपकी वीडियो स्क्रीन पर total number of post advertised लिखा हो दिखाई पड़ रहा होगा आठ हज़ार पाँच सौ पचहत्तर। ये बहुत बड़ी भर्ती है और इस प्रक्रिया में आप भाग लेने के लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करनी पड़ेगी। और सिलेक्शन प्रोसेस फॉर डिस्ट्रिक्ट और डिविजनल यूटी कैडर की जो पोस्टें हैं वो आपको इस एडवर्टाइजमेंट के एनेक्सचर एक में क्लियर कर रखी हैं, वहाँ से आपको पता चल जाएगा। जो अपॉइंटमेंट ऑफ द कैंडिडेट होगा, the selection under the advertisement notification shall be accordance with the provision of Jammu and Kashmir appointment to class four special recruitment rule 2020 के जो रूल्स बने हैं जम्मू एंड कश्मीर में, उसके मुताबिक ये भर्ती प्रक्रिया को पूर्ण किया जाएगा। और applicant appointment and other service condition जो कैंडिडेट की होंगी वो सिलेक्शन प्रोसेस के माध्यम से जो गवर्न की जाएंगी वो जम्मू कश्मीर जो probationer condition and service pay and allowances rules है, फिक्स ऑफ टेन्योर रूल 2020 है, उसके मुताबिक ये भर्ती की जाएगी। और बात करें डोमिसाइल की, candidate should have a domicile of union territory of Jammu and Kashmir. इस एडवर्टाइजमेंट के मुताबिक जो डोमिसाइल है वो जम्मू एंड कश्मीर का डोमिसाइल होना चाहिए, तभी आप आवेदन कर पाएंगे। और जो डोमिसाइल है वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी द्वारा आपका जारी हुआ होना चाहिए। और बात करें वैकेंसी की, जो कैडर वाइज और डिपार्टमेंट वैकेंसी डिटेल है वो इस एडवर्टाइजमेंट के जो एनेक्सचर वन है ए है उसके ऊपर दर्शाया गया है। और बात करें पे स्केल की, जो क्लास फोर का जो पे स्केल रहेगा जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट के मुताबिक वो S L special level one रहेगा, चौदह हज़ार आठ सौ मिनिमम बेसिक पे रहेगी और मैक्सिमम बेसिक पे प्लस सैंतालीस हज़ार एक सौ रहेगी। और चौदह हज़ार आठ सौ पे आपको जो D A, H R A इत्यादि सभी अलाउंसेज जो जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट है उसके मुताबिक आपको मिलेंगे। बात करें यहाँ एज लिमिट की, जो क्लास फोर की वैकेंसीज हैं इनको भरने के लिए जो आपकी एज लिमिट क्या होनी चाहिए, एक एक दो हज़ार बीस को आपकी एज लिमिट, यानी आप एक जनवरी दो हज़ार बीस को जो ओ एम कैंडिडेट हैं, अनरिजर्व कैंडिडेट हैं, मैक्सिमम एज लिमिट चालीस वर्ष की, यानी एक जनवरी उन्नीस सौ अस्सी से लेकर एक जनवरी दो हज़ार दो के बीच के बॉर्न होने चाहिए, पैदा हुए होने चाहिए, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। एस सी कैंडिडेट की जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो फोर्टी थ्री ईयर्स रहेगी, यानी उन्नीस सौ सतहत्तर से लेके दो हज़ार दो के बीच में जो पैदा हुए हैं वो कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। और बात करें एस टी कैंडिडेट्स की, एस टी कैंडिडेट की भी जो अपर एज लिमिट है वो फोर्टी थ्री ईयर्स की है, तरतालीस साल अधिकतम आयु सीमा है। और आर बी ए कैंडिडेट की भी तरतालीस वर्ष अधिकतम आयु सीमा है। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए भी तरतालीस वर्ष अधिकतम आयु सीमा रहेगी। और पहाड़ी स्पीकिंग, पहाड़ी जो स्पीकिंग पीपल्स हैं उनके लिए भी तरतालीस अधिकतम आयु सीमा रहेगी। ओ एस सी यानी अदर्स सोशल कास्ट के लिए भी तरतालीस वर्ष अधिकतम आयु सीमा रहेगी। फिजिकल हैंडीकैप जो कैंडिडेट हैं उनके लिए बयालीस वर्ष अधिकतम आयु सीमा रहेगी। जो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं वो फोर्टी एट यानी अड़तालीस वर्ष की अधिकतम आयु सीमा रहेगी। और जो गवर्नमेंट सर्विस में कॉन्ट्रैक्चुअल कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे ऑलरेडी जम्मू एंड कश्मीर में लगे हुए हैं कैंडिडेट और वो इन पदों के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उनकी अधिकतम आयु सीमा चालीस वर्ष रहेगी। और जो रिलैक्सेशन है अपर एज लिमिट में वो according to Jammu and Kashmir के जो appointment to class four special rules हैं उसके मुताबिक आपको दी जाएगी। अब बात करते हैं क्वालिफिकेशन की, जो पॉइंट नंबर छः पर भी क्लियर कर रखा है। जो minimum and maximum qualification for appointment वो इस प्रकार से रहेगी जो क्लास फोर की है। कैंडिडेट के पास पच्चीस आठ दो हज़ार बीस से पहले, ये कट ऑफ डेट है पच्चीस आठ दो हज़ार बीस। ये कट ऑफ डेट इसलिए क्योंकि ये इन वैकेंसी को ऑनलाइन फिल करने के लिए आखिरी तारीख है, अंतिम तारीख है। इस पच्चीस अगस्त दो हज़ार बीस को आपके पास मैट्रिक की जो क्वालिफिकेशन है वो आपने क्वालिफाई कर रखा होना चाहिए। मैट्रिक और टेंथ या टेंथ स्टैंडर्ड आपका पास हो रखा होना चाहिए और पच्चीस तारीख तक का आपके पास सर्टिफिकेट भी होना चाहिए दसवीं का, तभी आप इन पदों के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अब बात करते हैं रिजर्वेशन की, जो रिजर्वेशन एस सी, एस टी और इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन की है वो डिपार्टमेंट के कंसर्न डिपार्टमेंट के जो प्रोविजंस होंगे उसके मुताबिक आपको मिलेगी। इसी प्रकार जो बात करते हैं आगे, जो जो वैकेंसीज़ हैं ये कितनी कितनी वैकेंसी कितनी निकली है उससे पहले हम बात करेंगे एप्लीकेशन फ़ी की। इन पदों को भरने के लिए प्रत्येक एप्लीकेशन फ़ीस, प्रत्येक कैंडिडेट को एप्लीकेशन फ़ीस के रूप में तीन सौ पचास रुपये प्रति एप्लीकेशन के रूप में देनी पड़ेगी। और ये आप जो फ़ीस है वो थ्रू ऑनलाइन पेमेंट मोड से ही भर सक भर पाएंगे, जैसे नेट बैंकिंग और अपना आप एटीएम कार्ड यूज़ करके, मास्ट्रो कार्ड यूज़ करके, पे रुपीस डेबिट कार्ड से आप पेमेंट कर पाएंगे। इसके अलावा और कोई माध्यम नहीं है। और बात करते हैं जब आपकी ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद जो परीक्षा होगी, सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन क्या रहेंगे वो जे जे एंड के जो सर्विस सिलेक्शन बोर्ड है उसके द्वारा वो आने वाले समय में नोटिफाइड किया जाएगा। और बात करते हैं स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की, कि आपका एग्जामिनेशन जो इसके लिए जो रिटन टेस्ट होगा वो किस प्रकार से होगा। एग्जामिनेशन जो है ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके आएंगे उस बेस पर ही होगा। और इस एग्जामिनेशन में आपको पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी। इसी प्रकार ये सारा आपका प्रोसेस रहेगा, ठीक वैसे ही प्रोसेस रहेगा जैसे हरियाणा में ग्रुप डी की वैकेंसीज़ के लिए रहा था। और ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आप जे एंड के का जो सर्विस सिलेक्शन बोर्ड है उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और कैंडिडेट के पास आपका मैट्रिक स्टैंडर्ड का जो डॉक्यूमेंट है वो होने चाहिए और आपके पास डेट ऑफ बर्थ का एक सर्टिफिकेट होना चाहिए, या आपके पास मैट्रिक या उसके इक्विवेलेंट कोई आपके पास सर्टिफिकेट है तो आपके पास इक्विवेलेंसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए। इक्विवेलेंसी होता है उसके समकक्ष यदि आपके पास होना चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए। कास्ट और कैटेगरी का सर्टिफिकेट आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। और जो पर्सन हैंडीकैप्ड है उसके पास भी एक जो प्रिस्क्राइब्ड परफॉर्मा है उसके ऊपर आपका हैंडीकैप्ड सर्टिफिकेट आपके पास बना होना चाहिए। आपके पास Aadhaar, voter ID card, driving licence, PAN card, passport, school ID card इत्यादि ये भी हों तो और अच्छा हो सकता है, आपको भरने में मदद मिलेगी, ऑनलाइन एप्लीकेशन भरने में आपको मदद मिलेगी। अब बात करते हैं आगे जो जो वैकेंसीज़ हैं वो कितनी कितनी वैकेंसीज़ किस किस एरिया के लिए डिवाइड कर रखी हैं। आठ हज़ार जो ये सात सौ पचहत्तर वैकेंसीज़ हैं इनको आगे डिवाइड करके बताया गया है कि किस एरिया के लिए कितनी कितनी वैकेंसीज़ डिवाइड हैं। वो इस एडवर्टाइजमेंट के ये जो एनेक्सचर वन है जो आपकी वीडियो स्क्रीन पर अब आपको दिखाई पड़ रहा होगा, इसमें वैकेंसीज़ को यूटी यानी जम्मू एंड कश्मीर स्टेट को पहले राज्य था, अब इसको यूटी बना दिया गया है। यूटी के जो यूटी कैडर रहेगा, यूटी कैडर के लिए जो क्लास फोर की वैकेंसीज़ हैं टोटल वो चार सौ तिरसठ वैकेंसीज टोटल एडवर्टाइजमेंट की गई हैं। और जो जम्मू डिवीज़न रहेगी, जम्मू डिवीज़न के लिए जो वैकेंसीज़ हैं क्लास फोर की वो आपको पंद्रह सौ पैंतालीस वैकेंसी जम्मू कश्मीर का जो जम्मू डिवीज़न है उसके लिए रिज़र्व की गई हैं। और जो कश्मीर डिवीज़न है जम्मू एंड कश्मीर का, उसके लिए जो टोटल वैकेंसीज़ हैं वो सोलह सौ सोलह यानी एक हज़ार छः सौ सोलह वैकेंसीज़ रिज़र्व की हैं। और अनंतनाग अनंतनाग डिवीज़न के लिए तीन सौ तिरानवे वैकेंसी जो इसमें रिज़र्व रखी गई हैं। और बांदीपुरा जो डिवीज़न है उसके लिए एक सौ पैंसठ वैकेंसी हैं। बारामूला डिवीज़न के लिए बात करें यहाँ पाँच सौ तिरसठ वैकेंसी हैं। बडगाम बडगाम डिवीज़न के लिए तीन सौ निन्यानवे वैकेंसी हैं। और डोडा के लिए बात करें, डोडा के लिए टोटल वैकेंसी तीन सौ चार हैं। और गंदरबाल के लिए जो डिवीज़न है उसके लिए एक सौ सोलह वैकेंसी हैं। और जम्मू के लिए कुल टोटल वैकेंसी चार सौ उनतालीस हैं। कठुआ के लिए बात करें यहाँ टोटल वैकेंसी तीन सौ पचासी है। किश्तवाड़ के लिए जो टोटल वैकेंसीज़ हैं एक सौ चवालीस हैं। कुलगाम के लिए जो टोटल वैकेंसी एक सौ सैंतालीस, कुपवाड़ा के लिए जो बात करें यहाँ दो सौ इक्यासी वैकेंसी, पुंछ के लिए एक सौ छः वैकेंसी, पुलवामा के लिए एक सौ सोलह वैकेंसी हैं और राजौरी के लिए दो सौ अड़सठ, रामबन डिस्ट्रिक्ट के लिए ये डिस्ट्रिक्ट कैडर की वैकेंसीज हैं एक सौ अट्ठावन वैकेंसी हैं और रायसा रायसी के लिए एक सौ उनतालीस वैकेंसी, सांबा डिस्ट्रिक्ट के लिए नाइन्टी सेवन, शोपियाँ के लिए शोपियाँ डिस्ट्रिक्ट के लिए एक सौ बत्तीस, श्रीनगर के लिए तीन सौ बीस, उधमपुर के लिए उधमपुर जो डिस्ट्रिक्ट है उसके लिए टू सेवेंटी नाइन वैकेंसीज़ हैं। और कुल मिला के टोटल ऑल डिस्ट्रिक्ट कैडर को मिला के और यूटी कैडर को मिलाकर जो टोटल वैकेंसीज़ हैं आठ हज़ार पाँच सौ पचहत्तर वैकेंसी, जो कि आपके टोटल पॉइंट पर आपको दिखाई आठ हज़ार पाँच सौ पचहत्तर क्लास फोर की ग्रुप डी की वैकेंसीज एडवर्टाइज की गई हैं Jammu and Kashmir selection board द्वारा। आप सभी इन पदों को भर सकते हैं, ऑनलाइन आप भर सकते हैं। और बात करें यहाँ इनका जो सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, सबसे पहले जो बात करते हैं जो रिक्रूटमेंट रूल है क्लास फोर का जो इसमें दर्शाया गया, पे स्केल जो रहेगा वो एस एल वन चौदह हज़ार आठ सौ से लेकर सैंतालीस हज़ार एक सौ तक रहेगा। जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है वो आपकी वीडियो स्क्रीन पर है। जो यू डी कैडर के लिए यू डी यू टी कैडर के लिए जो रिजर्व वैकेंसीज हैं उनके लिए रिटन टेस्ट होगा वो पचासी मार्क्स का होगा। और जो candidate whose family member neither is nor has been government servant including in P S U board autonomous bodies, यानी किसी भी कैंडिडेट का कोई फैमिली मेम्बर सरकारी सेवा में नहीं होगा तो उसको पाँच अंक सोशल इकोनॉमिकल के सोशल इकोनॉमी के सामाजिक आधार पर उसको पाँच अंक दिए जाएंगे। यदि कोई महिला कैंडिडेट है और वो विडो है, डाइवोर्स है, जुडिशली सेपरेट है, तलाकशुदा है, तो उसको तहसीलदार से एक सर्टिफिकेट इशू कराना है कि वो अनाथ है, विडो है या डाइवोर्स वुमेन है, तो उसको पाँच अंक इस चीज़ के भी दिए जाएंगे। और जो कैजुअल वर्कर हैं जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट में पहले से लगे हुए हैं, पाँच उनको उनके एक्सपीरियंस के रूप में पाँच अंक दिए जाएंगे। इस प्रकार ये जो यूटी कैडर यूटी कैडर की जो वैकेंसीज़ हैं उसके लिए सौ नंबर का टेस्ट होगा। सौ में से जो सोशल इकोनॉमिक के नंबर्स हैं वो पंद्रह अंक दिए जाएंगे और पचासी मार्क्स का आपका जो रिटन टेस्ट होगा। इसी प्रकार जो डिविजनल कैडर के हैं, डिविजनल कैडर जैसे डिस्ट्रिक्ट वाइज जो कैडर की वैकेंसीज हैं उनके लिए अस्सी मार्क्स का जो रिटन टेस्ट होगा। और कैंडिडेट जो होम डिवीज़न का उसके पास जिस होम डिवीज़न में वो अप्लाई कर रहा है, जिस डिवीज़न का वो रहने वाला है, वहाँ का यदि उसके पास डोमिसाइल होगा तो पाँच अंक उसको वहाँ के दिए जाएंगे। और जिस कैंडिडेट की फैमिली में कोई गवर्नमेंट सर्वेंट नहीं है उसको पाँच अंक उस चीज़ के आपको सोशल सामाजिक रूप से आपको पाँच अंक उस चीज़ के दिए जाएंगे। और जो वोमेन विडो हैं, डाइवोर्स हैं, उनको एक तहसीलदार से सर्टिफिकेट यदि ये अटैच करती हैं वो, तो उन्हें पाँच अंक इस चीज़ के भी दिए जाएंगे। और जो कैजुअल वर्कर हैं जो जम्मू एंड कश्मीर सेवा गवर्नमेंट में पहले से कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे लगे हुए हैं, कैजुअल वर्कर के रूप में लगे हुए हैं, पाँच अंक उन्हें इस इस एक्सपीरियंस के रूप में दिए जाएंगे। कुल सौ अंक का आपका एग्जामिनेशन होगा। अब इसके बाद बात करें डिविजनल कैडर के अलावा जो डिस्ट्रिक्ट कैडर की वैकेंसीज़ हैं, और डिस्ट्रिक्ट कैडर की वैकेंसीज़ के लिए पचहत्तर मार्क्स का आपका रिटन टेस्ट होगा। और कंसर्न डिस्ट्रिक्ट में रहने वाले को उस डिस्ट्रिक्ट, जिस डिस्ट्रिक्ट में वो अप्लाई कर रहा है, यदि उस डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला है और उस डिस्ट्रिक्ट का आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट है तो दस अंक आपको उस होम डिस्ट्रिक्ट का आपको दस अंक मिलेंगे। और जिसके घर में कोई सरकारी सेवा में नहीं, पाँच अंक उसको सोशल इकोनॉमिक के दिए जाएंगे। विडो और डाइवोर्स वुमेन को भी पाँच अंक मिलेंगे। कैजुअल लेबर जो ऑलरेडी पहले से गवर्नमेंट सेवा में पाँच अंक उनको मिलेंगे। इस प्रकार ये सिलेक्शन क्राइटेरिया रहेगा जो कि J and K service selection board द्वारा दर्शाया गया है। इस आधार पर ही ये वैकेंसीज़ को पूर्ण किया जाएगा। और ये ठीक वैसा ही क्राइटेरिया है जैसे हरियाणा गवर्नमेंट ने अपनी अठारह हज़ार वैकेंसीज़ को पूर्ण करने के लिए दिया था और वो भर्ती पूर्ण रूप से पूर्ण हो चुकी है हरियाणा गवर्नमेंट में। वैसे ही ये वैकेंसी है क्लास फोर ग्रुप डी की। इस भर्ती प्रक्रिया में आप भाग लेने के लिए आप ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर पाएंगे और ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने के साथ साथ आप जो शुरुआती डेट है वो आपकी वीडियो स्क्रीन पर आपको दिखाई होगा। डेट ऑफ जो commencement of submission of online application है वो 10 जुलाई 2020 से आप ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कर पाएंगे। यानी आपकी ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट कराने की जो शुरुआती तारीख है वो 10 जुलाई 2020 है और अंतिम तारीख रहेगी 25 अगस्त 2020। और फीस के रूप में बात करें तो तीन सौ पचास रुपये आपको प्रति एप्लीकेशन प्रति कैंडिडेट को पे करने पड़ेंगे। इस प्रकार आप इस भर्ती का पूर्ण लाभ उठा सकते हैं और इस प्रकार के जो नए नए जॉब नोटिफिकेशन है वो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करते रहें। और आपसे एक बार फिर निवेदन है कि इस भर्ती से संबंधित यदि आपके पास कोई कमेंट है तो हमारे वीडियो कमेंट सेक्शन में छोड़ें। तब तक के लिए आपको नमस्कार और मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।